वोप्राइन क्या आप धुन्द यूद करते करते ठक गए हैं और फिर भी आपके श्लक्स नए मूव्ज नहीं सिख पाई क्या हाजी बिल्कुल क्या दूसरे स्लिंगर्स को बहतरीन श्लक्स मिल रहे हैं और आपको मिल रहे हैं सिर्फ फ्लॉपर्स आलसी और सड़ेवे फ्लॉपर्स हाँ जी क्या आप कन्फ्यूज है या आपको ये भी नहीं पता कि आपका श्लक करता क्या है इसे तो मेरी दिमागा की बाता पता चल गई हैं तो आई एक ट्लब श्लक्स में हम जानते हैं कि एक श्लक को पारफुल बनाने के अलाबा और मुझे तो कुछ करना भी नहीं पड़ा, सिवाए घर बैठ कर देखने के, और वो भी आराम से मसाज लेते हुए एक फुल्ली एर कंडिशन स्पा में, थैंक यू साजेंट स्लग मैं अपने नाखुरा कटवा लूगा उन बजार कैसा, मैं हूँ साजेंट स्लक, और मैं तो कहूँगा उठिये, अपने बैक पैक कीजिए, और मुझे आपका काम करने दीजिए ताकि आप आराम कर सके, ये एक आरणर है, आजरीये सर! अब ही से ही माफी मांग लो क्योंकि मुझसे हारने के बाद तुम उसके काविल भी नहीं रहोगे तुम धंकी दे रहे हो या फिर जोक सुना रहे हो मैं केव ट्रॉल हूँ कोई कमेडियन नहीं बात में दम तो है तुम दोनों कर क्या रहे हो अपने ओपोनेंट को डराने और धंकी देने की प्रैक्टिस कर रहे हैं क्यास होग अगर हम तुम क्या काम बे असे इन जा बाता रहे हुआ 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 बहुत अच्छे बैंगा निराश मत होना कॉर्ड ये तो सिर्फ प्रैक्टिस है तुम्हारे लिए तुछ महिनों पहले तक तो तुम्हें एक ब्लास्टे से श्लग निकलता कैसे ये नहीं पता था और अब मैं तुमसे एक मैच नहीं जीत पा रहा हूँ प्रांटो ये सामान कहां ले जा रहे हो आहां बहुत अच्छा सवाल पूछे मुझे भी आप सबसे एक सवाला पूछना है द्वन्द युद करते करते क्या आप सब लोगा ठक गए हैं क्या नहीं एक स्लग स्लिंग होने में यही तो मज़ा है हां जब आप हर बार जीत रह छुट्टी अप्लान बनाए ना क्लब स्लग में अच्छा पर मैं एक स्लिंगर हों कोई डांसर नहीं को निजिए यह रात में आने वाली एड़िटाइजिंग की बात कर रहा है वों लग स्लंस के लिए बेसिक ट्रेणिंग कैम्प और श्लिंगर्स के लिए वेकेशन है वे कि थाकत मिलीगी ना और वो भी सिर्फ एक इस हफ्ते में जी वैसे सुनकर विश्वास नहीं होता पर पूल वाली बात मुझे बहुत अच्छे लगी अगर ऐसा करने से मैं तुमको हरा पाऊं विलाए तो मैं अभी चलूंगा वैसे इसकी फीज कितनी होगी यह सफलता कि कोई कीमत नहीं होती जी सीधे सीधे बताओ प्रॉंटो क्या है मैंने बताए नहीं कि हमको कंपेंशे में जाने मिल रहा है सिर्फ अपना हादा सोना देना पड़ेंगा तुमने ऐसा क्यों किया मैं वो नए ब्लास्टर के लिए बचा रही थी हमने कितने मेहनत से उसे कमाया था और इसी वज़े से तुम्हें छुट्या लेनी चाहिए देखा भाई कि इतना समझदार हूं अगर कोई फाइदा नहीं हुआ तो मैं मेरा सोना वापस होगा वापस कुछ नी मिलेंगा ऐसी बात है तो भड़ पेट खाना खाकर हम अपना सोना वसूल कर सकते हैं लो हम क्लब स्लग में पहुँच गए अब हम अपने स्लक्स को नॉन ट्रेडिशनल तरीके से पावर्फुल बनाने के लिए तयार हैं पर पहले आओ कुछ नए महमान उसे मिलते हैं हाई मैं यहाँ एक शॉट दोक्योमेंटरी शूट कर रही हूँ तुम्हारा नाम क्या है और तुम क्लब स्लग में क्यू आए हो मेरा नाम वेलिन है और मैं यहाँ अपने स्लग को अपड्रेड करने आया हूँ वैसे वीकेंड पर में और मेरे कुछ दोस्त मस्ती करते हैं और स्लच प्लिंग करते हैं इसके बाद मेरे स्लच सब को हरा देंगी अची बात है और तुम कान हो? इस लग टेरा में तुम अकली ऐसी हो जिसने क्रोसियस समुदाई के बारे में नहीं सुना अगर ये जो कहते हैं वैसा करते भी है तो मैं इस जगे को खरीद लूँगा दे हाथी, माफ करना और तो क्यों आई हो, मुझे शूट मत करो ठीक है अटेंशन, लाइन में खड़े रहिए और सीधे खड़े रहिए दो फ्लॉपर्स, एक्सरसाइज करने के लिए तैयार हो मैं तुम्हारी नहीं, तुम्हारे फ्लॉपर्स लक्स की बात कर रहा हूँ, समझे वो काम करेंगे ताकि आप आराम करें आज हमारे साथ शेन के परिवार से भी कोई है मुझे तुम्हारे इंसलक्स को ट्रीन करने में खुशी होगी ओ, मैं तो सिर्फ यहां वाटर स्लाइड के लिए आया हूँ बुरा मत मानिया सर पर आपकी बाते सुनकर ऐसा लगता है ये सब सच नहीं हो सकता मैं बुरा नहीं मानता बच्चे बहुत बार सुन चुका हूँ ये लेकिन वीकेंड के बाद तुम्हें मेरी बातों पर विश्वास हो जाएगा तो चलो सब लोग मैं तुम्हें दिखाता हूँ ये कैसे करते हैं बिन आपने सीक्रेट्स बताए मैं आपको बताऊँगा कि ये कैसे करते हैं लेकिन उससे पहले मुझे एक स्लक चाहिए डेमुस्ट्रेशन के लिए आउ मेरा स्लक ले लो, मेरा ले लो देखा ये स्लक कितने एक्साइटेड है ये जामते हैं इनके लिए क्या अच्छा है मेरा ये स्पेशल स्लक फूड इनमें फूरती लाएगा चलो शुरू हो जाओ जल्दी वाँ, कितना मदा आ रहा है ना स्लक को मशीन में लोड करते ही वो रपतार पकड़ लेता है ट्रैंसफॉर्म होता है टारगेट ट्यूम में जाता है और मैगेजीन में वापस आता है जहां पर वो शॉट लेता है उसके बाद एक और शॉट, एक और शॉट ये पूरा दिन, पूरी रात चलता रहता है और इसी की वज़े से वो नई टेखनीक सीखते है वो भी इतनी जल्दी की आप सोच भी नहीं बाएंगे और स्लक्स को भी ये बहुत पसंद है अपने स्लक्स मुझे दे दो ताकि हम उन्हें अपग्रेड कर सकें देखा उनका कबाद और ये सब होता है बिना किसी महनत के मेरी स्लक्स में तो अभी सही पावर आ गई है तो क्या कहते हो एलाई? मेरा तरीका ट्राइ करना चाहोगे तुम्हारे स्लक्स तो एक्साटिन है मेरे स्लक्स और मैं पुराने तरीके से ही खुश है और हम सब यहां विकेशन मनाने आए है अज शेन के परिवार वाले हमेशा पुराने तरीके आसमाते हैं वैसे मुझे तुमारी फीस पहले ही मिल चुकी है ओके एब्रिवान वहां जाकर रिलाक्स करो ये एक ओडर है जिवाए तुम लोगों के अफकोर्स चलो दोस्तों चलकर वाटर स्लाइड देखते हैं मानना पड़ेगा प्रॉंटो मुझे ये पसंद आया उसी टेप अच्छी देना कॉद ये अच्छा साउदा है पापा हमेशा कहते हैं जो काम किसी और से करवा सकते हो वो खुद क्यों करे और इसके लिए मैं बहुत पैसे दूँगा जब मैं घर जाओंगी तब अपने भाई को दिखा दूँगी कि मैं क्या चीज हूँ जब मेरे स्लक्से मैं उसे हरा दूँगी देखा किसे वो मशीन पसंद होगी जब आपके पास हो ये अटेंशन एवरीबड़ी काफी देर से आपके स्लक्स प्रेक्टिस कर रहे हैं तो क्या आप देखना चाहेंगे कि आपके स्लक्स में कितना बदलाव हुआ है क्यो नए है क्यो नए है तो फिर ठीक है कोई friendly द्वांद्वयुद करना चाहेगा क्या किसी ने द्वांद्वयुद कहा मैं तयार हो क्या बात है लाइ तो अपने नैस लक्स को शेन किस लक्स के साथ कॉन्टेस्ट करेगा ठीक है मैं करूँगा तो फिर हो जाए ठीक है बॉइज, एक शलग और एक शाट मैं तुम्हें हरा दूँगा तुम मेरे नाइस लग्स के सामने टिक नहीं सकते हीलाई शेयन बोलते जाओ कॉर्ड वैसे भी तुम इसी में माहिर हो नहीं, इस बार तुम नहीं बवपी उस पर ज्यादा सक्ती मत बरबना बैंगल बाते बहुत हुई, तयार हुजाओ सिंगर्स मेरे इशारे पर द्वांद यूग तो एलाई शेयन, क्या तुमें अब भी लगता है कि मैं जूट बोल रहा हूँ एलाई, तुम ठीक तो हो दोस्त लगता तो है, तुमने मुझे हरा दिया तुमने सही कहा, मैं जीत गया जीत गया मैं, ने तुमने हरा ही दिया अभी ने मूव के साथ, ये कमाल का था सही का, सही बोले, काश में तुम पर पैशे लगाता अब भी विश्वास हुआ कि नहीं ये सच में कमाल का था तुम ठीक तो हो, बैंगर, क्या हुआ तुमें तुम फाइट हार गए, और क्या हुआ ठीक है, अब मशीन में वापस चलो टपकाई पावरफुल बनने के लिए भी कुछ और सेशन्स लगेंगे अब बेरी बारी, बेरी बारी अब शक्तिशाली प्रॉंटो, ये लाई को और भूरी दरा से हराएंगा आहां, क्यों नहीं, क्या कहते हो एलाई, क्या अब तुम अपने इस लग्स को ट्रेन करवाना चाहते हो ठीक है, चलो बैंगर को एक और मौका देते हैं और देखते हैं री मैट में वो कैसे करता है तुम सच में ठीक हो न दोस्त, मैंने तुम्हें हराने से तुम परिशान तो नहीं नहीं, ठीक है, मुझे खुशी है कि तुमने आखिर कार मुझे हरा ही दिया पर मुझे अब भी नहीं लगता कि एक मुशीन सलक को इतना पाफुल बना सकती है हाँ, मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा कि मैंने तुम्हें हरा दिया पर जो भी, तुम हार गए और यहीं सच है, अब इस से ज्यादा सुबूत, तुम्हें और क्या चाहिए लगता है बैंगर को यकीन हो गया है वो एक सलक है लेकिन वो जानता है उसके लिए क्या अच्छा है उसे मेरे हवाले कर दो, मैं उसे पाफुल बना दूगा घबराओ मत बैंगर, मैं यहीं पर हूँ मुझे वो घबराया हुआ नहीं लगता, बलके खुश लग रहा है चिंता क्यों कर रहे हूँ बच्चे, मैंने ऐसे हजार उस लक्स को ट्रेन किया है लगता है, उसे यह पसंदा रहा है बहुत पसंदा रहा है, सुबा तक रुख जाओ, तुम्हें मेरी बातों पर विश्वास हो जाएगा देखा, मैंने कहा तारा तुमसे ठीक है, अब थोड़ा विश्वास होने लगा है, कैसा लग रहा है बैंगर? इसे और ट्रेनिंग की जरूरत नहीं लोग समभालो इसे, चलो बिकफस्ट का वक्त हो गया है, जितना चाहो उतना खाओ क्या बात है, अब लो अड़िया हो क्योंकि सबसे महान मेने लगा राजी अब चलो भी बैंगर, बहुत ट्रेनिंग कर ली वो, बैंगर? बैंगर मुझे कभी काटने की कोशिश नहीं करता, ये उस मशीन की वज़ा से हुआ है हे, वो चाहे जो भी हो, उन्हें इसमें बहुत मज़ा आता है और क्या तुमने देखा कैसे कॉड के स्लकिट वनवयोत के बाद बुरी हालत थी? साज़न स्लक ने उसे अपने पास ले लिया, वो जरूर हमसे कुछ चुपा रहे हैं उन्हें पारफुल बंदे में कई सीजन्स लगते हैं बच को ही देख लो, वो काफी शक्ती शाली है देखो, शायद कुछ न कुछ गडबढ हो ईलाए पर हमने फीस पूरी भर दिये, इसलिए कैंप के खत्मोहने तक यहीं रुखना पड़ेगा मुझे यकीन है, उस मशीन में जरूर कुछ गडबढ है और वो क्या है, यह मैं पता लगा कर रहूँगा चलो, बैंगर, शायद थोड़ी एक्सरसाइस करने से तुम ठीक हो जाओगे कोई बात नहीं, बैंगर, तुम्हारी कोई गलती नहीं थी वाउ बैंगर, तुम ठीक तो हो लगता है तुम्हारी एनरजी खतम हो रही है, आखिर हो क्या रहा है वो हमीच चीट कर रहा है, मैं अभी वही सोच रहा हूँ जब तुम सोच रहे हो अब मेरे सलक्स को ही देख लो, वो मशीन उन्हें पागल बना रही है यानि मैं सही था, पर कैसे, वो सिर्फ कुछ शॉट्स के लिए पावरफुल बनते हैं, तुम्हें उन्हें फिर से पावरफुल बनाने के लिए पैसे देने पड़ते हैं साजन कहते हैं, वो मेंटेन्स है, उनके सलक्स फिट है, पर वो उन्हें हमेशे उसी तरह चार्ज करते रहते हैं मैं यही तो पता लगाना चाहता था Congratulations everyone, बादे के मताबिक ये रहे तुम्हारे नए और पावरफुल सलक्स इससे अच्छे सलक्स कहीं नहीं मिलेंगे इन्हें ट्राइ करने के लिए मैं बेताब हूँ सबको बताना मत भूलना कि आपके सलक्स को ऐसा क्लब सलक्स ने बनाया है तुम्हारा मतलब इन सबको चीट करना है न? ये बनावटी सुधार ज्यादा देर तक नहीं टिकता दोस्तों और तुम्हें यहां बार बार उन्हें सुधार ने आना ही पड़ेगा दोस्त मुझे यहां आना पसंद है मेरे पैसे मेरे सलक्स तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? किसी सलक्स को दर्द होता है तो मुझे प्रॉब्लम होती है और ये तुम्हारे लिए खतरनाख हो सकता है सलक्स को ट्रेन करने में जो वक्त लगता है उसके बीचे एक वज़ा है ताकि आप अपने सलक्स पर ठीक से काबू कर पाएं इस तरह किसी ना किसी को लुक्सान जरूर होगा ये सलक्स तो बिलकुल गूल्स जैसे बन गए है तुम एक शेन जरूर होगे लेकिन तुम मेरा बिजनस बिगाड रहे हो जो मेरा साथ देगा उसे मिलेगा एक महिने का फ्री मेंटेनेंस लगता है ये सब मेरे साथ है अब तुम नहीं बचोगे हम तुम्हारे साथ हैं इलाए मुझे तो बसिंग सलक्स की चिंता है मैं तुमसे अब भी कह रहा हूँ वो सलक्स तुम्हारे लिए अच्छे नहीं है मैंने इन पर काफी पैसे खर्च किया है तो मैंने इस्तिमाल तो ज़रूर करूंगा अध्याओ सब लोगा मैं इसे रोकता हूँ नहीं आउट आई बहुत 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 इलाई सोरी अध्याउ अगली बार तुम उसे हरा दोगे बोपी कि यकीन नहीं हो रहा कि मेरे स्लक्स इतने शक्ति शाली है अब तुम नहीं बचा दो कि यह अब तुम पर दो इनके श्लक्स को वेस्तमत करो इनके श्लक्स जल्दी ठक जाएंगे उमीद है सक जल्दी होगा यह नहीं होगा रिलाक्स सच में रिलाक्स मेरे पास पावफुल श्लक्स की आन्मी है बच्चे तुम्हारे पास क्या है दोस्ट जिनके साथ जीता हूँ दोस्ट जिन पर भरोसा कर सकता हूँ है न बोपी तुम्हारे पावफुल श्लक्स की एनरजी खत्म हो रही है साजेंट बिल्कुल गलत मेरे पास इस प्रावलम का सिल्यूशन है तुम्हें लगता है तुम मुझे हरा दोगे मुझे ऐसा नहीं लगता तुम्हारे इस लक्स कमजोर है जबकि मेरे शक्ति शाली तुम्हें यकीन हो तुम ये कर सकते हो तो चलो बोल जाए किया बात है बैंगो हमारे इस लक्स को पावर कभी मिली ही नहीं और हम मरते मरते भी बचे पर अब हमें कोई धोका नहीं देगा कहते हुए बुरा लग रहा है लेकिन तुमने सही कहा था कि ये ट्रेनिंग कैम बिल्कुल फर्जी है और इन बेकार श्लक्स की मदद से तो मैं कभी भी अपने भाई को भी नहीं हरा पाती अगली बार में अपने स्लक्स पर पुराना तिरीका ही इस्तेमाल करूँगा और मैंसे मेरा मतलब है मेरा बट्लर और शायद मेरा कुक और मेरा ट्राइबर पर फिर भी वो कमाल का था है न हमारे इइसलक्स किस तरह पागल हो गए थे वो वैलन वो कमाल नहीं था हाँ शायद तुमने देखा ही होगा मैं कोई फास्ट लर्नर नहीं हूँ क्या बात है प्रांटो क्या तुम्हेरे स्लक्स को ढूंद रहे हो स्लक्स नाय मैं ढूड़ रहा हूँ हमारा थोड़ा हाँ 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 अब हम फाइना उटा सकते हैं एक आईसे मौके का जिसके बारे मुझे अविछ पता चलाएजी कैसा मौका कुछ लोग कभी नहीं सीखते मुझे एक जीनियस के बारे में पता चला है जो मेकैनिकल बीश को आईसा सूपर चार्ज करता है कि वो नॉर्मल स्वीट से पांच गुना थेजी से भागते ना करता है